टॉक्स कर रहे थे चाइना के अमबेज़र के साथ दिली में और आज गलवान वैली का जो क्लैस है कॉंग्रेस मिसलीड कर रही है पूरे देश को मैं तो सीरे कहूंगा नड़ा साब जितनी शिद्दत से आप कॉंग्रेस और विपक्ष पे हमला कर रहे हैं उतनी ही शिद्दत से अगर आपके पुलिटिकल इस्टाबलिश्मिंट ने डिप्लमाटिक इनिशियेटिफ पे काम किया होता ना आज ये हालात नहीं होते हैं पूरे गलवान पर गलवान को छोड़िए अलग-अलग सेक्टर में जो चाइना की कोशिश हैं हो रहे हैं इनकरसन की स्ट्रक्टर्स खरे किये जा रहे हैं उनका जवाब दीजे न मतलब वो तो हर किसी को समझ में आ रहा है कि आपकी पूरी कोशिशिस बिपक्ष को साधने में लगी हुई है चाना को साधिये पूरा देश साध देगा पता नहीं वहां क्या कमियां रह रही हैं मैंने ही समझ सर्थ दूसरी तरव रही संकर प्रसाथ का कहना है कि आज हम 25 जून 1975 को रिकॉल करते हैं जब कॉवर्मेंट इंद्रा गांधी ने अपनी सीद बचाने के लिए किस तरीकेस इसारी चीज़ें की थी और हाई कोट ने उनको इलेक्षन था उसको उन्रद कर दिया था किस तरीक ही सोचने की कोशिश करते हैं कि गोशित वाले का वहाल था अगोशित वाले का ये हाल है कि चात्र युवा गिरफ्तार कर लिए जाएं यूए पीए की धाराएं लगाई जाए उधर नीशा थी इधर यूए पीए है कहां फरक है साहब एक व्यत्तिक अंद्रित अधिनायक अधिनायक वाद था यहां वैचारी अधिनायक वाद है तो हम तो यात्रा कर देखें 45 वरशों की तो रविशंकर जी मैं अग्रह करूंगा हाद जोड करके कि दक्षिन पंधी अधिनायक वाद का जो चेहरा हम देख रहा है ना उप्रति दिन एमर्जेंसी की याद दिलाता है अब एक दिन की बाद करते हैं तो सीधे कह रहा हूं यह कहां कोन से विमर्श में आ गए कोई व्यक्ति कह रहा है कि मैंने दवा विक्सित कर ली पूरी दुनिया में कुछ नहीं हो रहा है तो मैंने पहले भी कहा था कि मैं तो साधुवाद दूंगा कि मानव सभेता के लि जाती है इसकी पूरी जाच प्रकृिया हो और अगर ठीक पाई जाती है तो बाबा के लिए तो नोबल प्राइज होना चाहिए लेकिन अगर यह प्रपागेंडा था जाती तो कौन सा प्राइज सुनिष्यक करें यह मैं आईसीय मर पे चोड़ता हूँ प्राइज किस सर्फ इतना कहना चाहरा हूँ यह उनीसमा देन है और कीमतें बढ़ते बढ़ते यह हलो गई हम जो कभी कलपना नहीं करते थे कि डीजल पेट्रोल से आगे निकल जाएगा वो निकल गई अब सरकार नजाने किन की किन सलाहों पे चल रही है और सलाहकार लोग को प्रेशान हाल हो हम उसकी चिंता नहीं करेंगे मैंने प्रधानमंत्री जिसे पहले भी हाथ जोड़ के विंती की थी कि तेल की कीमतों को आप इंटरनेशनल क्रूड वाइल से रखिये सीधा तालुक हमारे आस परोस में अगर तमाम देशों में तेल सस्ता मिल रहा है हमारे कि हम महंगा मिलने की क्या वजय हो सकती है जिस अनदाता को आप प्रणाम करते हैं टेलिवीजन में आकर के या अखबारों के माध्यम से कभी सोचा है कि इन कीमतों का अनदाता पर क्या असर पड़ेगा और संगठी छेतर पर क्या पड़ेगा मैं सिर्फ इतना कहना चाहता ह प्रणामंद्री जी आप और अपनी टीम के पूराने वीडियो देखिए ना एक बार वो दिन यादा ने तो सरकों पर फिर से आईए